दोस्तों आप सभी को मेरा नमस्कार। अभी रात के 12:45 हो रहे हैं और चलिए हम लोग पढ़ते हैं भारत की आवाज़ के अगले सवाल को। मैंने एक बहुत ही सुंदर और अच्छा सवाल खोजा है आप सब के लिए, तो चलिए दोस्तों हम लोग पढ़ते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये सवाल है, सफल बनने के लिए व्यक्ति को क्या उपलब्धियां प्राप्त करने का प्रयत्न करना चाहिए? बाबिन विश्वास नाम के किसी व्यक्ति ने पूछा है जो कोलकाता से हैं। तो कलाम साहब ने जवाब दिया है, ये हर व्यक्ति के लिए अलग होती है। कोई भी वह काम जिसमें चुनौतियां हों और जिसे कोई भी कर न पाया हो, उसे कर लेने वाले को मैं सफल व्यक्ति मानता हूँ। इसमें कलाम साहब ने ये बताया है कि एक चुनौती पूर्ण काम होना चाहिए और वो उसे कर लेने वाले को मैं सफल व्यक्ति मानता हूँ। यानी कोई यूनिक काम करे, जैसे सबसे हट करके काम करने वाले को कलाम साहब बहुत ही प्रेम करते थे। तो दोस्तों आप लोग ऐसा क्या यूनिक काम करते हैं अपने जीवन में सफल होने के लिए, भारत को एक नया भारत बनाने के लिए, हमें कमेंट में बताइएगा। और चलिए हम लोग पढ़ते हैं फिर अगले सवाल को। आज हम लोग 2-3 सवाल एक ही वीडियो में पढ़ेंगे। बहुत ही अच्छा अच्छा सवाल है और बहुत ही अच्छा समय भी है, रात का समय हो रहा है, कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं है, अननेसेसरी साउंड्स भी नहीं आते हैं रात में। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले सवाल को पढ़ते हैं। ये रहा अगला सवाल। क्या आप हमें समय प्रबंधन के कुछ उपाय बताएंगे? Master Mohammad Ghazi, STS high school, Aligarh. तो कलाम साहब ने जवाब दिया है, जैसा कि तुम सब जानते हो कि पृथ्वी दिन में एक बार अपनी धुरी पर घूमती है, अर्थात 24 घंटे में एक बार, या 1440 मिनट में एक बार, या 86,400 सेकंड में एक बार। पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा भी करती है, लेकिन इस चक्कर को पूरा करने में उसे लगभग एक वर्ष का समय लगता है। पृथ्वी का सूर्य का एक चक्कर पूरा करने के साथ ही तुम्हारी आयु एक वर्ष बढ़ जाती है। सेकंड, मिनट, घंटे, दिन और वर्ष बीतते जाते हैं और हमारा इन पर कोई नियंत्रण नहीं है। एकमात्र काम जो हम कर सकते हैं वह यह है कि हम समय का सदुपयोग करें। याद रखो, समय को व्यर्थ बर्बाद ना करो। इसमें कलाम साहब ने बताया है कि आप अननेसेसरी जो भी काम होता है उनको ना करें, जो काम की चीज़ है उसे करें। और समय बहुत ही मूल्यवान है, समय का ख्याल रखें और समय को व्यर्थ ना जाने दें। और फिर चलिए दोस्तों हम लोग अगले सवाल को पढ़ते हैं। बहुत ही छोटा सवाल है, बहुत ही शानदार जवाब दिया हमारे कलाम साहब ने। तो इसमें सवाल दोस्तों ये है, आप कर्म में विश्वास करते हैं या भाग्य में? आनंद प्रकाश नाम के किसी व्यक्ति ने पूछा है जो सरस्वती विद्या मंदिर से हैं और ये मुंगेर में है।
आज हम जो हैं वह हमारा भाग्य है, कल जो होंगे वह हमारे आज के कर्म तय करेंगे। कितना बेहतरीन तरीके से कलाम साहब ने जवाब दिया है। बहुत ही थोड़े शब्दों में इन्होंने यूँ कहिए कि गागर में सागर भरने का काम कलाम साहब ने किया है। तो दोस्तों, ये तीनों सवाल आपको कैसा लगा हमें कमेंट में बताइएगा। हमें आपके कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय कलाम। और दोस्तों, रात का समय हो रहा है, रात में अभी रात के 12:49 हो रहे हैं। तुमको वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगता है, ऐसे रात में जग करके वीडियो बनाना, रात रात जगना। तो मैं चाहूँगा कि आप लोग हमें सपोर्ट करें इस वीडियो को शेयर करके, लाइक करके, और यदि मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि आप शेयर करेंगे तो इससे सीखने वालों की संख्या बढ़ेगी, और जब सीखने वालों की संख्या बढ़ेगी तो हमारा देश एक नया देश बनने में समय नहीं लगेगा। दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय कलाम।